Hello friends, welcome to our new video. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Gravitational Potential Energy और इसके बाद सीखेंगे एस्केप वेलोसिटी। तो फ्रेंड्स, सब पहले ही बोल देना चाहता हूँ, वीडियो के क्वालिटी पर मत जाना। हाँ, मैं बुक में पढ़ा रहा हूँ, इस पर मत जाना, क्योंकि इस वीडियो में क्वालिटी भले ही कम है लेकिन नॉलेज भरा हुआ है। अगर आप इस वीडियो को अच्छे से पूरा देख लेते हो ना, तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि और कोई दूसरा वीडियो आपको देखना नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखना, मैं आपको जितना हो सके ना उतना अच्छे से मैं समझाने का कोशिश करूंगा, एकदम प्रैक्टिकली। ठीक है, तो वीडियो को देखते रहो। ठीक है, तो चलिए चालू करते हैं बिना बकवास किए। तो देखिए, हम लोग सीखने वाले हैं Gravitational Potential Energy। तो देखिए, ये जो चैप्टर है ना, इसको हम लोग अच्छे से समझने के लिए मिलेगा इलेवेंथ में, यानी कि इसके ऊपर क्वेश्चन वगैरह पूरा इलेवेंथ में ज्यादा है भर भर के। अभी ये जो टेंथ में है ना, ये नाइन्थ में जितना था ना उससे थोड़ा सा ज्यादा है। ये जो पोटेंशियल एनर्जी है वगैरह था ना, वही सब अभी टेंथ में ही वही सब है, लेकिन बस थोड़ा सा बढ़ा करके है, लेकिन आसान है, ये सब बेसिक है। अगर आप ये बेसिक नहीं समझोगे ना तो इलेवेंथ में आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अच्छे से समझ लेते हैं अच्छे से। अगर आपको इलेवेंथ में साइंस से लेना है तो चलिए अच्छे से समझ लेते हैं पोटेंशियल एनर्जी, और उसके बाद इसके वेलोसिटी समझ लेंगे। सबसे पहले Gravitational Potential Energy समझ लेते हैं। तो देखिए, Gravitational Potential Energy क्या होता है। देखिए, कोई भी काम करने के लिए, कोई भी काम करने के लिए हमको एनर्जी चाहिए होता है। काम मतलब कि मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट को मुझे यहां से यहां उठाकर रखना है, तो मुझे कुछ काम करना पड़ा। एक काम है ना, यहां से उठा करके यहां पे रखा तो ये मैं काम किया, इसके लिए मुझे कुछ एनर्जी तो लगाना, इसको उठाने में मुझे एनर्जी तो लगाना। तो एनर्जी दो टाइप के होते हैं, एक पोटेंशियल एनर्जी और एक, एक काइनेटिक एनर्जी। एक होता है पोटेंशियल एनर्जी और एक होता है काइनेटिक एनर्जी। पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है और काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली अच्छे से पहले समझा देता हूं। तो फ्रेंड्स देखिए, पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है। एक ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट जब रेस्ट पर है ना, यानी कि रुका हुआ है ना, शांति में है ना, यानी कि रेस्ट पर बिना हिल रहा है ना, ये हिल नहीं रहा है ना, ये रेस्ट पर ही है ना, तो इसमें पोटेंशियल एनर्जी है। अब जब ये ऑब्जेक्ट में मोशन आ जाता है, ये ऑब्जेक्ट में मोशन आ जाता है, तो इसमें काइनेटिक एनर्जी है। अभी ये ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है ना, ये ऑब्जेक्ट मोशन कर रहा है तो इसमें काइनेटिक एनर्जी है। अभी हवा के कारण ये ऑब्जेक्ट हिल रहा है तो इसमें काइनेटिक एनर्जी है, लेकिन जब ये ऑब्जेक्ट शांत होता है ना तो इसमें पोटेंशियल एनर्जी होता है। अब ये Gravitational Potential Energy क्या होता है, तो मैं आपको थोड़ा सा पहले बुक में दिखा देता हूं, उसमें समझा देता हूं, उसके बाद फिर से आपको प्रैक्टिकली समझाता हूं। तो देखिए फ्रेंड्स, Gravitational Potential Energy क्या होता है, ये हमारा अर्थ है, ये हमारा अर्थ है। अब ये अर्थ से जितना ऑब्जेक्ट ऊपर जाता है ना, उतना उसमें पोटेंशियल एनर्जी जो है वो इंक्रीज हो जाता है। यानी कि ऑब्जेक्ट जितना अर्थ से ऊपर जाता है, हाइट जितना गेन करता है ऊपर के तरफ, जितना ऊपर जाता है उतना उसमें पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाता है। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला एमजीएच होता है। अगर आपको पोटेंशियल एनर्जी का डेफिनेशन चाहिए तो ये आपको रट सकते हो, रटना है तो। पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, body can have energy because of its shape और पोजीशन और configuration, this is known as a potential energy. तो देखिए, ये potential energy यानी कि Gravitational potential energy और potential energy ये सब एक ही है। ये ग्रेविटी चैप्टर पढ़ रहे हैं ना, इसलिए आगे ग्रेविटेशन लग जाता है फालतू का दिमाग खराब करने के लिए। बाकी बात है potential energy ही समझो, ठीक है। ये potential energy वाले चैप्टर में क्या बताया गया है, ये कोई भी ऑब्जेक्ट अर्थ से ऊपर जाता है तो कितना ग्रेविटेशनल, उसमें potential energy कितना होता है, कहाँ पर जाते हैं तो potential energy कम हो जाता है, कहाँ पर रहते हैं तो काइनेटिक एनर्जी, ये सब बस यही है। बाकी बात है Gravitational potential energy बस नाम का है। अगर आपको डेफिनेशन याद करना है तो स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, आप याद कर सकते हो। तो देखो पहले अभी ये रट्टा मारा हुआ देता हूँ, उसके बाद अच्छे से समझा देता हूँ। तो देखिए ये at a smaller height G is constant 9.8 metre per second square, यानी कि अगर आप स्मॉलर हाइट पर हो, यानी कि अर्थ के सरफेस पर ही हो, आसपास में ही हो, ये ऑब्जेक्ट भी तो अर्थ के सरफेस पे है, लेकिन जैसे ऊपर जाता है तो ये थोड़ा सा हाइट तो ऊपर हुआ ना, लेकिन तभी भी इसका जो स्मॉल जी का वैल्यू जो है, यानी कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो है, स्मॉल जी मतलब ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, तो इसका वैल्यू ना 9.8 मीटर पर सेकेंड ही होता है। यानी कि अगर आप माउंट एवरेस्ट पर चले जाओगे ना तो वहां पर भी हम लोग कंसीडर करते हैं 9.8 मीटर पर सेकेंड। हाँ, ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन में अगर हम मेजर करेंगे, यानी कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जो होता है वो कम होता है, ये पता है, लेकिन बस थोड़ा सा कम होता है। ये अर्थ के सरफेस से थोड़ा सा ऊपर जाते हैं तो थोड़ा सा इतू सा 0.0 ऐसे कुछ कम होता है। तो इसीलिए हम लोग अर्थ के सरफेस पे यानी कि स्मॉलर हाइट पे यानी कि कम हाइट पे 9.8 मीटर पर सेकेंड मानते हैं। अगर आप इक्वेटर पे जाओगे या फिर अर्थ के साउथ पोल या फिर नॉर्थ पोल पे जाओगे तो थोड़ा सा ज्यादा फर्क देखने को मिलता है, लेकिन तब भी 9.8 मीटर पर सेकेंड ही माना जाता है, क्योंकि बस थोड़ा सा फर्क आता है, बस थोड़ा सा, इसीलिए, ठीक है। अब अच्छे से हम लोग समझ लेते हैं। ये देखिए Gravitational potential energy को प्रैक्टिकल, इतना याद रखिए, at a surface potential energy zero होता है, और जब जितना हम लोग ऊपर जाते हैं उतना potential energy बढ़ता है। लेकिन एक ऐसा भी पॉइंट आता है जहां पर potential energy ऊपर बढ़ते बढ़ते कम हो जाता है, क्योंकि ग्रेविटी वहां पे होता ही नहीं है, इसीलिए potential energy zero हो जाता है, और इसीलिए वहां पर माइनस का साइन आ जाता है, ठीक है। या हम जब न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं तो माइनस वगैरह यूज करते हैं। तो चलिए हम लोग अच्छे से प्रैक्टिकली अभी समझ लेते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट ना अभी सरफेस पर है, तो याद कर लीजिए जब ये ऑब्जेक्ट सरफेस पे है तो इसका potential energy zero है, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट सरफेस पर है तो इसका potential energy कितना है, जीरो है। अब ये ऑब्जेक्ट जैसे जैसे ऊपर जाता है तो इसका potential energy बढ़ता जाता है। अगर ये ऑब्जेक्ट और ऊपर गया तो इसका potential energy और बढ़ गया। अब ये ऑब्जेक्ट और ऊपर गया तो फिर से इसका potential energy बढ़ गया। अब ये ऑब्जेक्ट और ऊपर गया तो और potential energy बढ़ गया। अब एक ऐसा समय आएगा ना, ये ऑब्जेक्ट एकदम ऊपर चला जाएगा, एकदम ऊपर, जहां पर ग्रेविटी रहेगा ही नहीं, इनफाइनाइट में चला जाएगा, तो वहां पर potential energy कहां से आएगा? वहां पर तो potential energy zero ही रहेगा ना, क्योंकि वहां पर फ्रेंड्स potential energy इसलिए जीरो होता है क्योंकि अर्थ का ग्रेविटी ही नहीं वहां पे होता है। तो अर्थ का ग्रेविटी ही नहीं वहां पर होगा तो potential energy यानी कि खींचने वाला बल ही नहीं लगेगा, तो potential energy कहां से होगा वहां पे, इसीलिए जीरो होता है।
I hope आपको Gravitational potential energy समझ में आ गया होगा, और इसे।
टेंथ में बस थोड़ा सा ही है, आप इलेवेंथ में जाओगे तो बस आपको फिर अच्छे से मिलेगा समझने के लिए, बस टेंथ में इतना ही है। चलिए मैं आपको थोड़ा सा अभी जो समझाया हूँ वो यहाँ पर रिवाइज मरवा देता हूँ। और ये फॉर्मूला कैसे आया, ये फॉर्मूला के बारे में ना पूरा अच्छे से आपको इलेवेंथ में यूज होगा, अच्छे से इलेवेंथ में पढ़ने वाले हो। तो देखिए ये फॉर्मूला कैसे आया, ये potential energy, gravitational potential energy, यहाँ पर माइनस क्यों है, क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्ट ए अर्थ है। अब यहाँ तक अर्थ का ग्रेविटी है, ये जो लाइन बॉर्डर दिख रहा है यहाँ तक अर्थ का ग्रेविटी है, हाँ, उसके बाद ग्रेविटी कम हो जाता है, तभी भी यहाँ पे कुछ होता है, तभी ये ऑब्जेक्ट ये यहाँ पे होता है। अगर पूरा ग्रेविटी से निकाल देंगे ना तो सैटेलाइट भी इधर उधर भाग जाएगा। थोड़ा सा ग्रेविटी होता है, लेकिन मान लीजिए जीरो ग्रेविटी होता है, ठीक है। ये अर्थ है, ये अर्थ के पास एक ऑब्जेक्ट है। अब ये ऑब्जेक्ट ना जैसे जैसे अर्थ से दूर जाता है वैसे वैसे इसमें potential energy बढ़ता जाता है, लेकिन एक ऐसा पॉइंट आता है यानी कि ये इनफाइनाइट में चला जाता है जहां पर potential energy जीरो होता है। जहां पर अगर potential energy जीरो हुआ यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स लग ही नहीं रहा है, तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन भी तो जीरो होगा ना, तो वही दिया हुआ है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन भी जीरो होगा, potential energy भी जीरो होगा, और इसीलिए यहां पर माइनस भी लगा रहेगा, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट जैसे जैसे जा रहे हैं वैसे वैसे तो बढ़ तो रहा है, लेकिन आगे जाके फिर जीरो हो जाता है, तो यानी कि जीरो हो जाता है। तो देखिए ये कैसा होता है, ये मैथ में आप सॉल्व किए हैं ना, यहाँ पे जीरो होता है, यहाँ पे वन होता है, यहाँ पे टू होता है, minus one, minus two, minus three, फिर माइनस फोर, हम्म, माइनस फोर, और फिर यहाँ पे प्लस वन, हाँ प्लस के लिए प्लस नहीं लगाते हैं, हाँ थ्री, उसके बाद फोर। तो यहाँ पर देखिए ये minus four, minus three, minus two, minus one, minus zero, ऐसे हुआ ना। तो ऑब्जेक्ट मान लीजिए ये ना, ये हमारा अर्थ है जहां पर माइनस से शुरुआत होता है और यहाँ पर जाते जाते जीरो हो जाता है, इसीलिए हम लोग अभी माइनस में कंसीडर करते हैं। जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं ना वैसे वैसे हम माइनस में कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट है तो जैसे जैसे आगे जाएगा तो ये सब माइनस में ही है ना, तभी ना जीरो पर आएगा, तभी ना जीरो पर आएगा, वैसा ही यहाँ पर भी है, ठीक है। इसीलिए हम लोग यहाँ पे माइनस यूज करते हैं, ठीक है। इतना आपको अच्छे से याद रखना, बस इतना ही था Gravitational potential energy. फॉर्मूला कैसे आया तो कैपिटल जी आपको पता है, यहाँ पर लेंगे ही, हाँ। और उसके बाद मास, बड़ा वाला ऑब्जेक्ट का मास और छोटा वाला ऑब्जेक्ट का मास, बड़ा वाला ऑब्जेक्ट का मास अर्थ का हो गया, छोटा वाला ऑब्जेक्ट जितना भी वजन का हम लोग ऑब्जेक्ट लिए हैं, चांद को लो, ले लो या फिर सैटेलाइट को ले लो, वो हमारा छोटा मास कहलाएगा। उसके बाद आर प्लस एच, हाँ आर प्लस एच यानी कि अर्थ के सेंटर से सरफेस तक रेडियस होता है, वो रेडियस का हाइट कितना है वो, और यहाँ प्लस सरफेस से कहां तक ये ऑब्जेक्ट जा रहा है वहां तक का हाइट यहाँ पर, ठीक है। ये आपको फॉर्मूला समझा दिया हूं कैसे आया है। खैर ये फॉर्मूला आपको इलेवेंथ में ही काम आने वाला है, वैसे आप याद कर लेना, आपको बस बेसिक ही है टेंथ में, इतना ही है Gravitational potential energy, ठीक है। चलिए आपको थोड़ा सा रिवाइज मरवा देता हूं। मैं आपको बताया था Gravitational potential energy, तो ये Gravitational potential energy में वर्क आपको पता है, वर्क करने के लिए दो चीज होता है, हाँ वर्क करने के लिए एनर्जी हमको चाहिए होता है, और एनर्जी दो टाइप का होता है, एक potential energy, एक काइनेटिक एनर्जी। हाँ potential energy वो होता है जिसमें कोई भी एनर्जी स्टोर होता है। और काइनेटिक एनर्जी क्या होता है? जब ऑब्जेक्ट मोशन में होता है उसमें काइनेटिक एनर्जी होता है। पोटेंशियल एनर्जी का अगर फॉर्मूला डेफिनेशन याद करना है तो आप याद कर सकते हो। पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला एमजीएच होता है। हाँ, पोटेंशियल एनर्जी कब जैसे जैसे ऊपर जाता है वैसे वैसे बढ़ता जाता है पोटेंशियल एनर्जी का वैल्यू, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी का बढ़ते जाता है, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट ऊपर जाता है वैसे वैसे इसमें पोटेंशियल एनर्जी बढ़ता जाता है। सरफेस पर पोटेंशियल एनर्जी क्या कितना होता है? जीरो होता है। सरफेस पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो होता है। और ये जब इनफाइनाइट में पहुंच जाता है, जब ये इनफाइनाइट में पहुंच जाता है, इनफाइनाइट में वहां पर पोटेंशियल एनर्जी कितना होता है? जीरो होता है। जीरो क्यों, क्यों होता है? क्योंकि वहां पर ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लगता है, कोई भी फोर्स नहीं लगता है, ग्रेविटेशनल फोर्स नहीं लगता है, इसीलिए इसका पोटेंशियल एनर्जी जो है वो जीरो हो जाता है। यहाँ पर हम लोग माइनस यूज करते हैं क्योंकि जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते हैं वैसे वैसे कम होता जाता है। तो minus four, minus three, minus two, ए आप मैथ में समझे हो, वैसे ही यहाँ पर अंत में जाकर के बीच में जाकर जीरो आता है, इसलिए हम लोग यहाँ पर माइनस यूज करते हैं, ठीक है। हम लोग न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करेंगे तो माइनस का यूज करके करेंगे, हाँ, वो हमको ध्यान देना होगा। ये फॉर्मूला कैसे आया? तो formula potential, gravitational potential energy का फॉर्मूला है जो कि आपको इलेवेंथ में काम आने वाला है। तो ये फॉर्मूला कैसे आया? ये हम लोग जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं तो माइनस यूज करेंगे और इधर आएंगे तो फिर प्लस यूज करेंगे। तो ये फ्रेंड्स, यहाँ पे कैपिटल जी जो कि आपको यूनिवर्सल ग्रेविटी है, ये आपको लेना ही पड़ेगा। उसके बाद मास बड़ा एम मतलब कि बड़ा ऑब्जेक्ट का मास यानी कि अर्थ का मास, और छोटा एम मतलब छोटा सा ऑब्जेक्ट अर्थ ले लो, सेट भले मतलब अर्थ नहीं, अर्थ तो हमारा बड़ा एम हुआ और छोटा वाला हमारा अर्थ मून हो गया। और कोई भी छोटा ऑब्जेक्ट होता है ना, एस्ट्रॉइड, जितना भी ये होगा ना, सैटेलाइट हो गया, छोटा रहेगा, जितना ये जो भी चीज लेना रहेगा वो छोटा वाले को हम लोग छोटा मानते हैं, छोटा M plus R plus H. R क्या है? हमारा रेडियस है, और एच क्या है? हमारा हाइट है। रेडियस क्या होता है? अर्थ के सेंटर से अर्थ के सरफेस तक हमारा रेडियस होता है, और सरफेस से जितना ऊपर तक जाते हैं उसको हाइट आपको पता ही है, ठीक है। यही हमारा बस इतना ही था, ये हमारा Gravitational potential energy. अब हम समझते हैं इसके वेलोसिटी। तो चलिए इसके वेलोसिटी समझ लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसके वेलोसिटी समझ लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके वेलोसिटी चिंदू सा इत्तू सा बात है, बस मैं आपको प्रैक्टिकली समझा दूंगा, आपको डेफिनेशन याद कर लेना है क्योंकि एग्जाम में तो आता ही है, थोड़ा सा रटना तो पड़ेगा, लेकिन रटने से पहले डेफिनेशन वगैरह को भी तो समझना जरूरी है ना। तो चलिए हम लोग डेफिनेशन को भी समझ लेते हैं। बात वही होता है, डेफिनेशन को बस लिख दिया जाता है, जो प्रैक्टिकली हम लोग करते हैं ना उसी को बस इसको लिखतंत में लिख देते हैं प्रैक्टिकली चीज को। तो देखिए ये लिखतंत को हम लोग फिर प्रैक्टिकली भी करेंगे, हाँ, और समझेंगे। तो देखिए एस्केप वेलोसिटी क्या होता है? Minimum amount of velocity applied to an object, यानी कि कोई भी कम से कम वेलोसिटी, कम से कम वेलोसिटी ऑब्जेक्ट पर अप्लाई होता है to of an object to escape from the earth gravitational influence. यानी कि ये अर्थ है, अब ये अर्थ का ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस भी होता है, यानी कि जहां तक ग्रेविटी, अर्थ का जो ग्रेविटी है, अर्थ का जो ग्रेविटी है, इसकी औकात जो है कि किसी भी ऑब्जेक्ट को खींचने की, मान लीजिए यहीं तक है, हाँ, यहीं तक है इसकी औकात, अर्थ की औकात यहीं तक है ऑब्जेक्ट को खींचने की। तो ये अर्थ जो है, ये अर्थ ये अर्थ है। अब ये अर्थ के पास एक ऑब्जेक्ट है, तो ये ऑब्जेक्ट को अर्थ से जब फेंकना होगा ना, यानी कि इसको जब बाहर निकालना होगा ना, ये ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस से, ये हमारा ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस है, ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस, ठीक है। अब ये इन्फ्लुएंस है, तो इन्फ्लुएंस से कम से कम फोर्स लगाना, कम से कम जो फोर्स लगता है ना, वेलोसिटी, हम लोग कितना, देखिए अच्छे से मैं आपको समझाता हूं। देखिए minimum amount of velocity applied to an object to escape from earth gravitational influence, यानी कि कम से कम वेलोसिटी जो लगता है ना कोई भी ऑब्जेक्ट को स्केप कर देने के लिए, कोई भी ऑब्जेक्ट को स्केप कर देने के लिए अर्थ ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस से, उसी वेलोसिटी को एस्केप वेलोसिटी बोलते हैं। आपको अभी अच्छे से समझ में नहीं आया होगा, कोई बात नहीं, अभी प्रैक्टिकली करो भाई, कोई भी चीज को प्रैक्टिकली समझा जाता है तभी ना तुरंत समझ में आता है। तो चलो प्रैक्टिकली करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा एक ऑब्जेक्ट है और ये हमारा अर्थ है। मान लीजिए ऐसे एक दौरी है, लेकिन मान लीजिए कि ये हमारा अर्थ है और ये हमारा ऑब्जेक्ट है जो कि अर्थ से चिपका हुआ है। क्यों चिपका हुआ है? ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण अर्थ जो है ये ऑब्जेक्ट को चिपका के रखा है। अब ये जो आपको लाइन दिख रहा है व्हाइट कलर का, ये हमारा ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस है, यानी कि अगर हमारा ऑब्जेक्ट को यहां पर से फेंक देते हैं तो ये ऑब्जेक्ट ना आपस इसमें चिपक जाएगा, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स यहां पर लगा रहा है अर्थ हमारा, तो इसीलिए ऑब्जेक्ट आपस इसमें चिपक जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम इस ऑब्जेक्ट को यहां पे फेंक देते हैं ना, तो फिर ये अर्थ जो है हमारा, ये उस ऑब्जेक्ट को नहीं चिपका सकता है, क्योंकि अर्थ का ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस जो है वो यहीं तक है, यहीं तक है। ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस जो है अर्थ का यहीं तक है। इसीलिए अगर हम इस ऑब्जेक्ट को इस अर्थ से यहां फेंक देते हैं तो ये ऑब्जेक्ट आपस इस अर्थ में नहीं चिपकेगा। लेकिन जब ये ऑब्जेक्ट को हम लोग यहीं पे फेंकते हैं या फिर यहाँ पे फेंकते हैं तो ये फिर ये अर्थ जो है इस ऑब्जेक्ट को अपने में चिपका लेगा, ठीक है। इतना आपको समझ में आया। अब देखिए मैं इस ऑब्जेक्ट को कितना मिनिमम इतना, इतना फोर्स वेलोसिटी लगाकर फेंकना है जिससे ना ये ना आगे, देखिए मैं आपको प्रैक्टिकली पहले अच्छे से समझाता हूं। देखिए ये ऑब्जेक्ट है, मैं इसको फेंका वेलोसिटी लगा करके, ये ऑब्जेक्ट यहां पर गिरा, फिर से चिपका लिया अर्थ। मैं इसको फेंका, अब वो चला गया वहां, तो वहां पर सीधा चला गया, यहां से फेंका वहां पे चला गया, तो क्या वो इसके वेलोसिटी हुआ? नहीं हुआ, वो मैक्सिमम हो गया, यानी कि ये फेंकने के बाद ना वो वहां पर चला गया, सिर्फ उसको यहीं पे रुक जाना चाहिए था, यहीं पे, तब होता वो इसके वेलोसिटी। इसके वेलोसिटी में क्या होता है? मिनिमम अमाउंट ऑफ वेलोसिटी, यानी कि इतना ही वेलोसिटी दो जिससे वो ऑब्जेक्ट एग्जैक्ट अर्थ के इन्फ्लुएंस खत्म होते ही वहीं पर रुके, उससे ना ही आगे जाए और ना ही पीछे ही रहे, वही होता है इसके वेलोसिटी। I hope आपको समझ।
तो चलिए फ्रेंड्स, एक बार आपको डेफिनेशन के साथ समझा देता हूँ। ऐसे तो आपको प्रैक्टिकली समझा ही दिया हूँ, लेकिन तभी भी डेफिनेशन काम आता है एग्जाम में लिखने के लिए, प्रैक्टिकली काम आता है समझने के लिए। तो देखिए, minimum amount of velocity applied to of an object escape from earth gravitational influence, यानी कि कम से कम अमाउंट का वेलोसिटी अप्लाई किया जाए जिससे ऑब्जेक्ट जो है वो एस्केप हो जाए, एस्केप हो जाए, एस्केप हो जाए फ्रॉम अर्थ ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस, यानी कि अर्थ के ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस से सिर्फ एस्केप हो जाए, यानी कि अर्थ के ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस से बाहर निकल जाए, उसी वेलोसिटी को बोलते हैं एस्केप वेलोसिटी। यानी कि ये ऑब्जेक्ट है, ये अर्थ पर है, तो इसको इतना वेलोसिटी इसे फेंकना है जिससे ये ऑब्जेक्ट जो है वो सीधा एस्केप हो जाए अर्थ के ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस से। और ऐसा भी नहीं फेंकना है कि ये ऑब्जेक्ट जो है इतना मैक्सिमम वेलोसिटी भी नहीं लगाना है। मैक्सिमम वेलोसिटी लगाएंगे तो क्या होगा, ये आगे ही चला जाएगा, एकदम दूर चला जाएगा, हाँ ऑब्जेक्ट ही भाग जाएगा, तो यहाँ पर रहेगा ही नहीं। ऑब्जेक्ट आगे भागना भी नहीं चाहिए और ना ही अंदर रहना चाहिए, अर्थ के इन्फ्लुएंस लाइन के बस जस्ट आगे थोड़ा सा रहना चाहिए, जो कि आपको प्रैक्टिकली समझा दिया वो तो समझने वाली बात है, आप I hope समझ गए होंगे। आपको डेफिनेशन याद कर लेना है। अभी मैं आपको समझा देता हूँ फॉर्मूला कैसे निकालते हैं, डेरिवेशन करवा के अच्छे से, ठीक है, वो भी बहुत आसान है, आपको बस दो तीन बार उसको प्रैक्टिस कर लेना, आपको आ जाएगा। तो चलिए वो मैं आपको समझा देता हूँ इसके वेलोसिटी को डेरिवेशन कैसे करते हैं।